किशोरी सशक्ती करंड पहल संभाद सह सम्मेलं समाहरों में किशोरियों को पंचात समीती जामू जरना आकमल अनसारी और उपुमुखिया देवानन्द मालतों ने सम्मेलं पर भाग लिया आकमल अनसारी ने बताया कि किशोरियों को शिक्षा प्राप्त करना उतना ही जरूरी है जितना कि शरीर में सांस लेना और साफ सफाई पर रहने को कहा कि गाओं घर में जल जमाओ होता है उससे काफी विमारी उत्पन्ने होती है इसके लिए भी दिशा निर्देश दिये कि किशोरियक के अभिभावक किशोरियों को पढ़ा नहीं पाते हैं बच्चों का खान-पान सही से नहीं हो पाना इससे बच्चों का धिमाग कमचोर होता है तो आंग अभिभावक बच्चों को गाली गलोच करें, छोटी छोटी बातों पर मारपीट करें, ऐसे समस्याओं के लिए बच्चों को दिए निर्देश दिए गए हैं, बच्चों को संस्क्रती कला सीखने को कहा गया है और खेल खूत के बारे में कब बताया गया कि आप सभ बच्चे समय समय पर मैपिंग कराना अनिवार है और खान पान में भी आपका ध्यान देना जरूरी है, कपड़े साफ पहने और साफ हमें रहना चाहिए, हमारे घर को भी साफ रखना चाहिए, इससे बीमारिया नहीं होती है और साथ ही संस्था से आए पदादी कारी गण को भी दिशा निर्देश दिये कि किशोरियों को सिक्षा क्या है इस बिंदू पर आप सभी लोग किशोरियों को समझाए और किशोरियों का पढ़ाई जो किशोरियों की है वो ना चुटे वहाँ मल लगा कर पढ़े है अभी के लिए बस इतना ही पर खबरों का सिलसिला लगा आतार रहे का चारी आप रहना चाहते हैं अप्डेट तो बने रहे का न्यूस्ट्वाणीब